और बच्चे कैसे हो? आज हम लोग एक नया चैप्टर स्टार्ट करेंगे, वर्क एनर्जी एंड पावर। बहुत ही इंपॉर्टेंट चैप्टर है और फिजिक्स का ऐसा कोई चैप्टर नहीं है जिसमें इसका एप्लीकेशन नहीं है। तो सबसे पहले हम लोग आज समझेंगे वर्क, कि वर्क क्या होता है। बहुत लोगों के दिमाग में ये होता है कि बहुत लोगों के दिमाग में ये होता है कि वर्क जो है वो होता क्या है। तो वर्क के वर्क के बारे में जनरली जो बुक वगैरह में डेफिनेशन देखोगे वो क्या दिखा रहता है कि work equal to force dot displacement. बस हम लोग को लगता है कि इतना जान गए तो वर्क समझ गए कि वर्क क्या होता है। बट इसमें बहुत सारा कॉन्सेप्ट है जो हम लोग को समझ में नहीं आता है और जब प्रॉब्लम सामने आता है तो बनता नहीं है। लगता है कि फॉर्मूला तो यही है बट प्रॉब्लम तो सॉल्व हुआ नहीं या गलत आंसर निकल कर आया। तो सबसे पहले हमको ये समझना पड़ेगा कि वर्क जो हम लोग पढ़ रहे हैं वो कौन सा वर्क पढ़ रहे हैं। वर्क बहुत तरह का होता है। हम खा रहे हैं तो काम कर रहे हैं, चल रहे हैं तो काम कर रहे हैं, है ना। कोई मशीन जो है वो भी वर्क कर रहा है। हम किसी चीज़ पे फोर्स लगा के किसी चीज़ को डिस्प्लेस कर रहे हैं तो वर्क कर रहे हैं। तो वर्क बहुत तरह का होता है। तो हम लोग को जो सिलेबस में दिया गया है, खासकर इलेवन ट्वेल्थ में जेई और नीट के लिए, उसमें हम लोगों को मैकेनिकल वर्क के बारे में पढ़ना है। तो सबसे पहले तो हम ये जानेंगे कि कौन सा वर्क हम लोग पढ़ रहे हैं, किस वर्क के किस वर्क के बारे में हम लोग डिस्कस कर रहे हैं। पहले तो बच्चों को यही नहीं पता होता है कि वर्क कौन सा पढ़ रहे हैं, किस टाइप का वर्क के बारे में हम लोग डिस्कस डिस्कशन कर रहे हैं। तो सबसे पहले ध्यान रखना, हम लोग मैकेनिकल वर्क के बारे में पढ़ रहे हैं, हम लोग मैकेनिकल वर्क के बारे में पढ़ रहे हैं, ठीक है। अब मैकेनिकल वर्क का जो डेफिनेशन दिया गया है, जनरली मैक्सिमम बुक्स में या जो भी फिजिसिस्ट ने डेफिनेशन बनाया है वर्क का, फोर्स डॉट डिस्प्लेसमेंट, इसमें दो तीन पॉइंट बहुत मेजर है जो हमको ध्यान रखना है। सबसे पहला तो ये जो डेफिनेशन है वर्क का, फोर्स डॉट डिस्प्लेसमेंट, तो इसमें एक चीज ध्यान रखना है कि ये जो डिस्प्लेसमेंट है ये बॉडी का नहीं है। मतलब हम जिस पॉइंट पे, यानी हम जिस बॉडी पे फोर्स लगाते हैं, हमको उसके डिस्प्लेसमेंट से कोई लेना देना नहीं है। ये अपने आप में एक बहुत बड़ा कॉन्सेप्ट है जो मिस हो जाता है बच्चों से या बहुत बार बहुत लोगों से मिस हो जाता है। लेकिन ये ध्यान रखना है कि ये जो डिस्प्लेसमेंट है, ये जो यहाँ पे हम लिख दे रहे हैं डी, यहाँ पे जो डिस्प्लेसमेंट है, डिस्प्लेसमेंट है, ये जिस बॉडी पे या जिस ऑब्जेक्ट पे हम फोर्स लगा रहे हैं उसका डिस्प्लेसमेंट नहीं है। ये डिस्प्लेसमेंट है पॉइंट ऑफ एप्लीकेशन का, ये डिस्प्लेसमेंट है पॉइंट ऑफ एप्लीकेशन का।
मतलब हम फोर्स जिस पॉइंट पे लगा रहे हैं, है ना, उस पॉइंट का डिस्प्लेसमेंट जो है वो डिसाइड करेगा उस फोर्स का वर्क। ये, ये बहुत बड़ा कॉन्सेप्ट है और इसका बहुत सारा एप्लीकेशन हम आगे के चैप्टर तुमको बताएंगे, जैसे रोटेशनल वगैरह हम पढ़ाएंगे तो बताएंगे, उसमें बहुत सारा प्रॉब्लम तुम्हारा इस कॉन्सेप्ट से चुटकी सॉल्व हो जाएगा। तो सबसे इंपॉर्टेंट चीज है कि ध्यान रखना कि यहाँ पे जो डिस्प्लेसमेंट है, जिस बॉडी पे भी जो फोर्स लग रहा है, है ना, तो बॉडी का डिस्प्लेसमेंट हम लोग नहीं देखेंगे, हम लोग किसका देखेंगे, जिस पॉइंट पे फोर्स लग रहा है। जैसे एक फिगर हम बना रहे हैं, ठीक है, जैसे एक फिगर हम बना रहे हैं, एक ब्लॉक लिए एम मास का, ठीक है। अब यहाँ पे थोड़ा हम कलर चेंज कर दे रहे हैं तो अच्छा रहेगा। चलो अब ये रहा पॉइंट, जस्ट वेट, ये रहा पॉइंट, सॉरी, ये रहा पॉइंट। इस पॉइंट पे हमने क्या लगाया, एक फोर्स लगाया एफ, ठीक है। देखो यहाँ पे हमने एक पॉइंट दिखाया है। हाँ, ये जो फोर्स है ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि ये इस पॉइंट पे लग रहा है। तो अब अगर ये बॉडी डिस्प्लेस होता है, सपोज करो ये बॉडी डिस्प्लेस होता है डी, मान लिया है कि इस बॉडी का डिस्प्लेसमेंट जो है वो डी है। अब यहाँ पे अपने आप में बहुत सारा चीज है। अभी अब इस, अब होता क्या है कि जनरली जब हम लोग पार्टिकल मैकेनिक्स, अभी हम लोग पार्टिकल डायनेमिक्स में जा रहे हैं, जनरली ये डेफिनेशन तो तुमको हम जनरल बता दिए हैं, लेकिन जब हम पार्टिकल डायनेमिक्स में जाते हैं तो हमारे लिए ये पॉइंट और ये ऑब्जेक्ट में कोई फर्क नहीं होता है, इसलिए ये डेफिनेशन से प्रॉब्लम सॉल्व हो जाता है। लेकिन जब हम रिजिड बॉडी डायनेमिक्स में जाएंगे तो ये डेफिनेशन बहुत काम आने वाला है, क्योंकि यही एक्चुअल डेफिनेशन है। जो डेफिनेशन हम जान रहे थे वो गलत जान रहे थे। तो यहाँ पे जो डिस्प्लेसमेंट है वो हम बॉडी का नहीं लेंगे, इस पॉइंट का लेंगे कि ये पॉइंट जो है ये कितना डिस्प्लेस हुआ, यानी डिस्प्लेसमेंट जो है हम इस पॉइंट का देखेंगे, यानी डी, इसको हम डी डैश बोल दे रहे हैं और ये डी बोल रहे हैं। अब मान लो ये ऑब्जेक्ट इलोंगेटेड होने वाला या इलोंगेट होने वाला ऑब्जेक्ट होता है जिसमें इलोंगेशन प्रोड्यूस हो सकता है। अब मान लो कुछ ऐसा ऑब्जेक्ट होता है जो इलोंगेट हो सकता है या कंप्रेस हो सकता है, तो अब उसमें तुमको प्रॉब्लम आएगा। क्यों? क्योंकि बॉडी का डिस्प्लेसमेंट अलग होगा और जिस पॉइंट पर फोर्स लगा रहे हैं उसका डिस्प्लेसमेंट क्या होगा, अलग होगा, तो वहां पे भी तुमको प्रॉब्लम आएगा जब ये डेफिनेशन ठीक से नहीं पता होगा तो। तो यहां पे हम डिस्प्लेसमेंट जो है वो क्या लिख रहे हैं, पॉइंट ऑफ एप्लीकेशन का, ठीक है, जिस पॉइंट पे फोर्स लग रहा है, एक पॉइंट डेफिनेशन में जो इंपॉर्टेंट था। दूसरा पॉइंट ये है कि ये फोर्स, ये डेफिनेशन तब यूज करते हैं जब फोर्स कांस्टेंट नेचर का हो, नहीं तो इसी को हम इंटीग्रल फॉर्म में यूज करेंगे। मतलब डेफिनेशन यही रहेगा, बस स्मॉल सेगमेंट के लिए यूज करेंगे, डेफिनेशन चेंज नहीं होता है। डेफिनेशन वहाँ पे भी फोर्स डॉट डिस्प्लेसमेंट ही रहेगा, लेकिन डिस्प्लेसमेंट जो है वो डिफरेंशियल फॉर्म में चला जाएगा। तो यहाँ पे हम थोड़ा ध्यान रखना कि एग्जैक्ट अगर हम यही डेफिनेशन यूज कर रहे हो, exact force dot displacement use कर रहे हो, तो फोर्स जो है वो कांस्टेंट मैग्नीट्यूड का होना चाहिए, कांस्टेंट मैग्नीट्यूड का होना चाहिए। फोर्स जो है वो कांस्टेंट मैग्नीट्यूड का होना चाहिए। फोर्स अगर वेरिएबल नेचर का हुआ तो फिर हम इस डेफिनेशन को थोड़ा सा मैथमेटिकली मॉडिफाई कर देंगे, है ना। डेफिनेशन यही रहेगा, थोड़ा सा इसे मैथमेटिक्स और ऐड हो जाएगा। तो ये दो इंपॉर्टेंट चीज, जब भी तुम वर्क कैलकुलेट करो तो दो चीज ध्यान रखना कि फोर्स अगर एग्जैक्ट यही डेफिनेशन यूज कर रहे हो तो बार बार बोल रहे हैं कि फोर्स कांस्टेंट मैग्नीट्यूड का होना चाहिए और डिस्प्लेसमेंट जिस पॉइंट पे फोर्स लग रहा है उस पॉइंट ऑफ एप्लीकेशन का होना चाहिए। अब इसको समझने के लिए, इसका एप्लीकेशन समझने के लिए हम एक एग्जाम्पल लेते हैं। अच्छा, एक इसमें एक चीज़ और, अब जैसे हम लोग एफ डॉट डी लिखे तो यहाँ पे डॉट प्रोडक्ट की जितनी प्रॉपर्टी है वो सब हम इसमें यूज कर सकते हैं। वेक्टर तुम लोग पढ़े भी होगे, तो यहाँ डॉट प्रोडक्ट की जितनी प्रॉपर्टी है सब इसमें हम यूज कर सकते हैं। अब जनरली हम लोग को स्कूलों में या बहुत जगह पे हम लोग क्या चार्ट बना के याद करते हैं कि ये स्केलर क्वांटिटी है, ये वेक्टर क्वांटिटी है, ऐसा कुछ नहीं है। डेफिनेशन से सब पता चलता है, तुमको डेफिनेशन से पता चलेगा। अब दो वेक्टर का डॉट जो है वो स्केलर क्वांटिटी होता है, इसलिए हम लोग वर्क को क्या बोलते हैं, स्केलर क्वांटिटी होता है। अब इसका यूनिट, यूनिट क्या होगा, तो फोर्स और डिस्प्लेसमेंट का जो यूनिट होगा मल्टीप्लाई कर देंगे, जो यूनिट आएगा वो इसका यूनिट होगा। तो यूनिट डायमेंशन ये सब या फिजिकल क्वांटिटी कैसा है याद रखने की चीज नहीं है, वो डेफिनेशन से तुम देख सकते हो। ठीक है, चलो हम लोग आते हैं वापस वर्क पे। वर्क का डेफिनेशन देख रहे थे, ठीक है, जब फोर्स कांस्टेंट नेचर का हो तो इसके लिए सबसे अच्छा एक कॉमन एग्जांपल तुमको बताते हैं जो हम लोग पर डे मतलब फील नहीं कर पाते हैं, बट हर समय हम वो काम करते हैं। हम उसका एक, एक कॉमन एग्जांपल लेते हैं जो तुमको बताएगा कि पॉइंट ऑफ एप्लीकेशन से वर्क डन कैसे निकाला जाता है। देखो अभी जैसे एक एग्जांपल ले रहे हैं हम, अभी जैसे कि एग्जांपल ले रहे हैं हम, हम्म, मान लो तुमसे अगर कोई बोले ये है मान लो कोई भी, जैसे एक्स वाई जेड कोई बच्चे का नाम ले लेते हैं, मान लो अपना ही नाम ले लेते हैं। ये है मान लो श्याम, ये है श्याम, ठीक है। अब ये श्याम जो है वो फाइव मीटर वॉक करके गया। ये इसमें एजम्पशन हम ले लेते हैं कि इसकी स्पीड जो है वो कांस्टेंट है, मतलब कांस्टेंट स्पीड से ये कांस्टेंट स्पीड से ये फाइव मीटर डिस्प्लेस हुआ, ठीक है। कांस्टेंट स्पीड से फाइव मीटर डिस्प्लेस हुआ। इस मैन का जो मास है, मान लो मेरा ही वेट ले लेते हैं, सपोज करो एट्टी के जी है मास है, मास और वेट में अंतर होता है, हम लोग उसको डिस्कस करेंगे कभी। तो मास जो है इस, इस बॉडी का, यानी इस, इस पर्सन का जो मास है वो कितना है, एटी के जी है। अब जिस सरफेस पे चल रहा है, चलने के लिए रफनेस चाहिए, उसका कोफिशिएंट दिया रहेगा point two, mu S point two है और म्यू के कितना है, पॉइंट वन है। अब हमसे पूछेगा कि find work done by normal force, work done by gravity, work done by friction force. Simple हमसे वर्क पूछ रहा है। अब ये, ये तुम लोग पर डे का एग्जाम्पल देखते हैं, घर में भी चलते हैं, फाइव मीटर डिस्प्लेस हो गए। अब हमसे पूछेगा कि हम पे जो जो फोर्स लग रहा है उसका वर्क डन क्या है। अब ये तो कॉमन चीज है, मतलब ये सब तो बेसिक चीज है, और जनरली जितने भी एग्जामिनेशन होते हैं ना वो तुमसे बेसिक चीज ही पूछता है, कोई बहुत हाई फाई चीज नहीं पूछता है। हम लोग को एक्चुअली बेसिक चीजें नहीं पता होता है, इसलिए लगता है कि क्वेश्चन बहुत टफ था, ये था नहीं। एक्चुअली हम लोग पूरा डेफिनेशन को ठीक से समझते नहीं है, या उसका एप्लीकेशन, हर तरह का एप्लीकेशन देखते नहीं है, जिसकी वजह से हम लोग इतना प्रॉब्लम में आ जाते हैं। एनीवे, तो सबसे पहले हम लोग देखते हैं कि वर्क डन कैसे निकालते हैं। अब हम लोग इसका एफबीडी बनाते हैं। चलो इसका एफबीडी बना लिया, इसका एफबीडी बना लिया। नॉर्मल कॉन्टैक्ट फोर्स, ये रहा वेट। एफबीडी वगैरह बनाने आता होगा नहीं आता होगा तो हम लोग देखेंगे, कभी वीडियो बनाएंगे इस पर तो बताएंगे कि नॉर्मल कॉन्टैक्ट फोर्स कैसे दिखाते हैं, वेट क्या होता है। लेकिन जनरली इस चैप्टर से पहले तुम लोग पढ़ चुके होगे, इसलिए हम एफबीडी बना, बना रहे हैं इसका। और अब बचा फ्रिक्शन। तो जब मैन वॉक कर रहा है कांस्टेंट स्पीड से, तो हम लोगों को क्या लग रहा होगा कि जनरली हम लोग को पढ़ाया जाता है कि भाई कोई चीज मोशन में है तो काइनेटिक फ्रिक्शन लग रहा होगा। लेकिन तुम खुद सोचो कि काइनेटिक फ्रिक्शन कब लगता है? जब स्लिपिंग का केस हो। क्या मैन जब हम लोग ग्राउंड पे चलते हैं तो क्या हम लोग स्लिप करते हैं? नहीं करते हैं। मतलब फ्रिक्शन जो है वो कैसा लग रहा होगा? स्टैटिक। काइनेटिक तो लग ही नहीं रहा होगा। और हम चल क्यों पा रहे हैं? फ्रिक्शन की वजह से, ठीक है। मतलब फॉरवर्ड डायरेक्शन में एक फ्रिक्शन फोर्स लग रहा होगा स्टैटिक। ये तीन इस पे फोर्स लग रहा है। अब नॉर्मल और एमजी की बात करें तो पार्टिकल का डिस्प्लेसमेंट इस डायरेक्शन में, देखो वेक्टर नोटेशन के साथ बना है, डिस्प्लेसमेंट जो है वो आई कैप के डायरेक्शन में है और ग्रेविटी का फोर्स और नॉर्मल का फोर्स जो है वो किस डायरेक्शन में है? वाई डायरेक्शन में। तो डॉट कितना हो गया? जीरो। मतलब हम ऐसा लिख सकते हैं कि नॉर्मल फोर्स का वर्क डन जीरो और ग्रेविटी का वर्क डन जीरो। ये तो डेफिनेशन से पता चल रहा है, क्योंकि अगर हम एफ डॉट डी लिखें तो फोर्स और डिस्प्लेसमेंट यहाँ पे म्यूचुअली परपेंडिकुलर है, तो वर्क जीरो हो गया। तो यहाँ पे वर्क क्या हो गया? जीरो हो गया। अब बचा फ्रिक्शन। फ्रिक्शन कितना वर्क किया, तो यहाँ पे देखना पड़ेगा कि स्टैटिक फ्रिक्शन कितना लग रहा है। अब हम ये सोच रहे होंगे कि पार्टिकल कांस्टेंट स्पीड से मूव कर रहा है, या ऐसा मान लो बहुत ही स्लोली जैसे चलते हैं तो ऐसा थोड़ी लोग फास्ट तो चलते नहीं, आराम से धीरे धीरे चलते हैं। तो अब ये सोच रहे होंगे कि काइनेटिक स्टैटिक फ्रिक्शन जो लग रहा होगा वो किस मैग्नीट्यूड का लग रहा होगा, पहले तो ये समझना पड़ेगा, तब उसका वर्क डन निकलेगा। अब स्टैटिक फ्रिक्शन किस मैग्नीट्यूड का लग रहा होगा ये कैसे डिसाइड करेंगे? स्टैटिक फ्रिक्शन तो अपने आप में एक सेल्फ एडजस्टेबल फोर्स है, तो ये कैसे डिसाइड करेंगे कि स्टैटिक फ्रिक्शन कितना लग रहा है? जैसे हम लोग F S max, maximum static friction की वैल्यू कितनी होती है? म्यू एस इंटू एन, ये मैक्स वैल्यू है। एक्चुअली स्टैटिक फ्रिक्शन तो जीरो से मैक्स के बीच में कुछ भी लग सकता है, तो ये कैसे डिसाइड होगा कि इस पे कौन फ्रिक्शन का मैग्नीट्यूड कितना है? एक तो अपने आप में ये बड़ा क्वेश्चन है। अब चूंकि हम लोग वॉक कर रहे हैं, ठीक है, वॉक कर रहे हैं, फ्रिक्शन स्टैटिक नेचर का है, तो उसका मैग्नीट्यूड भी अभी पूरा पिक्चर क्लियर नहीं है कि मैग्नीट्यूड कितना लग रहा है, इस पे हम आते हैं। लेकिन बिना मैग्नीट्यूड जाने क्या हम इसका वर्क डन बता सकते हैं? क्वेश्चन ये आया कि बिना अगर सपोज करो हमको इसका मैग्नीट्यूड पता नहीं है, मतलब पता नहीं चल रहा है कि इसका मैग्नीट्यूड क्या है, तो क्या वर्क डन बता सकते हैं? तो जनरली हम लोग बोलेंगे नहीं, कैसे बताएंगे, फोर्स ही नहीं पता है तो वर्क डन कैसे बताएंगे। तो थोड़ा सा यार हम लोग रुकते हैं। अब ये देखो कि जनरली जब हम लोग वॉक करते हैं तो क्या होता है, जैसे कोई पर्सन ग्राउंड पे वॉक करेगा तो हम नीचे एक एफबीडी बना रहे हैं, थोड़ा समझ में आएगा।
मान लो हम लोग वॉक करते हैं तो क्या होता है, हर बार तुम सो इमेजिन करो, तुम चल के देखो थोड़ा सा, जहां भी तुम लोग पढ़ रहे हो या कभी घर पे एक्सपेरिमेंट करना, तुम वॉक करो, क्या होगा, तुम्हारा पॉइंट ऑफ एप्लीकेशन बार बार चेंज हो रहा है। जैसे अगर हम चलते हैं किसी भी सरफेस पे, जब हम चलते हैं किसी भी सरफेस पे तो क्या होता है, यहीं पे पॉइंट ऑफ एप्लीकेशन को समझना था। जैसे ये हमारा पॉइंट, जो भी पैर का पॉइंट है और ये ग्राउंड का पॉइंट है, है ना, ये दोनों कांटेक्ट में होंगे। हम ग्राउंड को पीछे की तरफ पुश कर रहे हैं तो ग्राउंड हमको आगे की तरफ पुश कर रहा है। तो ये जो पॉइंट ऑफ एप्लीकेशन है ये बार बार चेंज हो रहा है। क्यों? हम जैसे ही आगे बढ़ेंगे अब वो ग्राउंड के नए पॉइंट के कांटेक्ट में आ जाएगा। समझने वाला पॉइंट है, थोड़ा समझना ध्यान से। अब वो ग्राउंड के नए वाले पॉइंट के कांटेक्ट में आ जाएगा। तो यहां पे पॉइंट ऑफ कांटेक्ट बार बार चेंज हो रहा है और जिस पॉइंट पे फोर्स लग रहा है वो पॉइंट मूव नहीं कर रहा है, वो पॉइंट मूव नहीं कर रहा है, मूव क्या कर रहा है, बॉडी। तो यहां पे जो पॉइंट ऑफ एप्लीकेशन है उसका डिस्प्लेसमेंट हो गया जीरो। तो हम क्या बोल दिए, वर्क डन फ्रिक्शन हो गया जीरो। अब यहां पे देखो दो टारगेट पूरा हो गया। एक तो हम लोग ये समझे कि पॉइंट ऑफ एप्लीकेशन का डिस्प्लेसमेंट कितना इंपॉर्टेंट है, बॉडी के डिस्प्लेसमेंट से कोई लेना देना नहीं था। दूसरा कि हमने यहाँ फ्रिक्शन का मैग्नीट्यूड जाने बगैर बता दिया कि इसका वर्क डन क्या है। अब इसमें बहुत सारा कॉन्सेप्ट है, फ्रिक्शन का ही बहुत सारा कॉन्सेप्ट है, हम लोग डिटेल में जानेंगे। आज के लिए इतना ही काफी है, रहने दो। Thank you, मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में।